Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to teach you the second part of ozone depletion. Ozone depletion को हम डिटेल में पढ़ेंगे, स्लोली पढ़ेंगे, सही ढंग से समझेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, इस टॉपिक को कवर कर लेंगे। I am presenting this lecture series through W S Academy. W S Academy ये जो है फ्री ऑफ कॉस्ट जो हम प्रोवाइड करें ये लेक्चर सीरीज़ पिछले आठ महीनों से ये फ्री में चल रहा है। जितने भी JKSSB के कोर्स हैं उसका सिलेबस हम करवा रहे हैं, ठीक है। तो इसके अलावा अभी तक जिसने W S academy Google store से डाउनलोड नहीं किया वो डाउनलोड कर लो, जो कि JKSSB के एस्पिरेंट्स हैं, वो जे एस ए के हो, वो पी ए के हो, सॉरी एफ आ के स्टूडेंट्स हो, मतलब फाइनेंस ASSISTANT के स्टूडेंट्स हो, वो एस आई के हो, वो इंस्पेक्टर के हो, जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी करो, ऐप डाउनलोड करो गूगल स्टोर में। क्यों मैं बोल रहा हूँ, इसलिए क्योंकि आपको study material यहाँ से ही डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर हम study material प्रोवाइड कर रहे हैं और आप इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद उसको आपको प्रिंट निकाल सकते हो, जो करना है फिर निकाल लो, प्रिंट भी निकालो, डाउनलोड भी हो जाएगा आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में। क्योंकि लेक्चर तो आप देख देखोगे लेकिन पीडीएफ अगर नहीं पढ़ोगे तो फिर क्या, फिर कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए डब्ल्यू एस अकेडमी को डाउनलोड करो, ठीक है। जिन्होंने डाउनलोड किया उनको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अभी तक जिसने ASSISTANT REGISTRAR या केस क्रैश कोर्स के लिए या ASSISTANT REGISTRAR के क्रैश कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं की है, जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन करो, ठीक है। अभी इसका हमने जो है डेट एक्सटेंड किया है क्योंकि ऑर्फन स्टूडेंट्स थे इसमें, उनकी रजिस्ट्रेशन हमने, उन्होंने जो जो जिसने जिसने डॉक्यूमेंट्स भेजे हैं उनको हमने एक्सेप्ट कर लिया है, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट डाला है इस कोर्स के अंदर। और जिनका भी रजिस्ट्रेशन अभी नहीं है वो रजिस्ट्रेशन कर ले, अपनी सीट को बुक करेंगे। उससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, आपको एक बेस्ट कंटेंट study material मिलेगा और जो ये 5 मंथ से आपको एग्जाम तक ये अच्छे से तरी-, अच्छे तरीके से आप यूटिलाइज कर सकते हो। सो that आगे जो भी एग्जाम आएगा, जेके पुलिस एसआई का आएगा, एनटी का आ जाएगा, आपको तैयारी पहले करके रखी होगी और उसमें लेक्चर जो है ऑलरेडी वहाँ पर है, वो रिकॉर्डेड रहेंगे, आप किसी भी टाइम उसको वॉच कर सकते हैं, ठीक है। थाउजेंड रुपीज़ आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी है और इस थाउजेंड रुपीज़ में आपको क्या क्या मिलता है, एक तो आपको मिल रहा है के एस के लिए भी कोर्स, क्रैश कोर्स और study material, और ASSISTANT REGISTRAR के लिए भी क्रैश कोर्स और study material. ये काफ़ी कम कम अमाउंट में है, काफ़ी ये बेसिक है, बेसिक थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। इससे ज़्यादा कोर्स में लिया जाता है, लेकिन हमने फर्स्ट टाइम हमने जम्मू एंड कश्मीर में ऐसा कोर्स लॉन्च किया है जो कि थाउजेंड रुपीज़ में है, अभी तक किसी ने नहीं किया होगा, एज you all know, सब सबको पता है, ठीक है। ये एक बेसिक चार्ज होता है जो कि स्पेंड होता है नोट्स के ऊपर, पीडीएफ्स के ऊपर, एडिटिंग के ऊपर, बाकी बाकी चीज़ें आपको सब पता है, ठीक है।
तो जल्दी जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन करो, एडमिशन ओपन है। आप इंस्टाग्राम पे भी, सॉरी, आप टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, आप व्हाट्सएप ग्रुप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस नंबर पे नाइन सेवन पे आप क्वेरीज भेज सकते हो, ना कि डबल सेवन पे, क्योंकि ये डबल सेवन जो है ये बंद रहता है। ठीक है, तो इस पे आप जो है इस पे क्वेरीज, क्योंकि क्वेरीज जो है इस नंबर से आपको हो जाएगा। तो हमने स्टार्ट किया था, हमने स्टार्ट किया था OZONE DEPLETION। ये वाला पेज मैंने आपको पढ़ाया था, अच्छे तरीके से मैंने समझाया था OZONE DEPLETION कहाँ पर हुआ था, एंटार्क्टिका में कब हुआ था, कौन कौन से सोर्सेस होते हैं जिसकी वजह से होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होते हैं रेस्पॉन्सिबल होते हैं ग्रीन इसके लिए, क्या बोलते हैं, OZONE DEPLETION के लिए। फिर मैंने क्लोरोफ्लोरोकार्बन को अच्छे से डिस्कस किया था। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम नाइट्रोजन ऑक्साइड, जैसे मैं कल का रिवाइज थोड़ा सा अगर करूँ एक मिनट के अंदर अंदर, तो आपको समझ में आ जाएगा कि सर ने क्या पढ़ाया था, सो that आप लिंक करोगे चीज़ों को, क्योंकि कल वाला लेक्चर जिसने नहीं देखा पहले वो देख लो। ठीक है, ये पार्ट सेकंड। मैंने बोला OZONE जो होता है ये एक नेचुरल गैस होता है, ये एलोट्रॉपी ऑफ ऑक्सीजन मैंने बताया था आपको। उसके बाद मैंने बोला था OZONE जो होता है दो डिफरेंट लेयर्स में होता है, एक होता है ट्रोपोस्फीयर में और दूसरा होता है स्ट्रेटोस्फीयर में। इन ट्रोपोस्फीयर, जो ट्रोपोस्फीयर में OZONE होता है वो बैड OZONE होता है। क्यों होता है? ये एयर के साथ मिल जाता है और स्मॉग बना लेता है, जिसकी वजह से हम ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है। फिर बचा OZONE किसका, जो स्ट्रेटोस्फीयर में होता है, वो वहाँ पर जो होता है वो हार्मफुल नहीं होता, वो गुड OZONE होता है। क्यों उसको गुड OZONE बोला जाता है? ठीक है, आपको बोलना है वो क्या करता है, जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होते हैं उनको ट्रैप कर लेता है और जो है हम जो है जो ह्यूमंस होते हैं अर्थ के ऊपर वो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बच जाते हैं, म्यूटेशन से बच जाते हैं, एनिमल्स और प्लांट्स की लाइफ जो है उससे बच जाती है। ठीक है, OZONE DEPLETION मैंने आपको बताया था। OZONE DEPLETION का मतलब क्या होता है आपको बता दें, थिकनेस जो होती है OZONE की वो पतली हो जाती है, OZONE होल भी हम बोल सकते हैं। थिकनेस अगर इतनी थी, अब OZONE लेयर की थिकनेस कम होती जा रही है, ऐसा क्यों होता है, इसी को बोला जाता है OZONE DEPLETION। इसके लिए कौन कौन सा सोर्स था आपको बोलना है सर। इसके सबसे पहला जो है OZONE DEPLETION कहाँ पर देखने को मिला आपको बोला एंटार्क्टिका में 1985 में। उसके बाद क्या क्या सोर्स, क्या है, किस किस की वजह से डिप्लेशन होता है आपको बोलना है क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स है और पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स कंसिडर किया जाता है। यूपीएससी में पूछा गया है अबाउट पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स में। उसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होते हैं ये किसके बने होते हैं, क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन का बना होता है। फिर बोला जाता है क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन किन किन चीज़ों में यूज़ किया जाता है, ये मैंने आपको बताया था, रेफ्रिजरेटर्स, फायर एक्सटिंग्विशर, ये सब कुछ मैंने आपको बताया था। उसके बाद अगर हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे तो मैंने आपको बताया था क्लोरोफ्लोरोकार्बन का यूज़ कहाँ पर होता है, आपको बोलना है। ठीक है, क्यों यूज़ किया जाता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन को, आपको पता है ये जो होता है नॉन कोरोसिव होता है, नॉन इन्फ्लेमेटरी होता है, लो टॉक्सिसिटी होती है और केमिकली स्टेबल होता है। उसके बाद जो होता है लाइफ, जो मैंने आपको बताया था ये कब होता है, कहाँ पर ट्रैप होता है, सॉरी कहाँ पर कैसे ये किस में चला जाता है, ट्रोपोस्फीयर से स्ट्रेटोस्फीयर में डिफ्यूजन का मैंने प्रोसेस बोला था, ये भी मैंने आपको बताया था। ये कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें तो आपको याद रखना। आज जो हम पढ़ने वाले that is about the That's about the nitrogen oxide जो है नाइट्रोजन ऑक्साइड जो कि क्लोरोफ्लोर जो कि OZONE DEPLETION के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। सोर्स क्या है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स कहाँ पर निकलते हैं, क्या है इसका source? Explosion of thermonuclear weapon, जो थर्मोन्यूक्लियर वेपन्स का एक्सप्लोजन होता है वहाँ से क्या रिलीज होता है, आपको पता है नाइट्रोजन ऑक्साइड होता है। इंडस्ट्रियल एमिशन, जो इंडस्ट्रीज होती है वहाँ पर जो एमिशन होता है वो होता है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स का। एग्रीकल्चर फर्टिलाइजर्स में भी नाइट्रोजन देखने को मिल रहा है, ये आपको पता है। अब क्वेश्चन है एस्केप ऑफ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का एस्केप होना, released from the solid through denitrification of nitrates under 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 एक second, under under anaerobic condition and nitrification of ammonia under aerobic condition. अब देखो ये कैसे रिलीज होता है एटमॉस्फेयर में, कैसे, क्योंकि आपको पता है सॉइल में क्या है, जो फर्टिलाइजर्स यूज करें नाइट्रोजन होता है उसमें ना, उसमें नाइट्रोजन होता है। अब देखो मेरा कहने का मतलब क्या है, मैंने बोला जो नाइट्रोजन जो होता है ये रिलीज होता है फ्रॉम सॉलिड से, सॉलिड से रिलीज होता है। एक प्रोसेस होती है जिसको बोलते हैं डिनाइट्रिफिकेशन, ठीक है। नाइट्रेट जो होते हैं इसकी नाइट्रिफिकेशन होती है, हमारे पास होता है नाइट्रेट्स, हमारे पास होता है नाइट्राइट्स, हमारे पास होता है अमोनिया, ये चार डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं नाइट्रोजन के। और आपको बोलना है नाइट्रेट्स की डिनाइट्रिफिकेशन हो जाती है और वो क्या होता है, ठीक है, किन कंडीशंस में, एनारोबिक कंडीशंस में, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होता है वो रिलीज होता है। नेक्स्ट है नाइट्रिफिकेशन, ये होता है डिनाइट्रिफिकेशन था, यहाँ पर नाइट्रिफिकेशन ऑफ अमोनिया, अमोनिया की नाइट्रिफिकेशन होती है अंडर एरोबिक कंडीशंस, इसकी वजह से जो होता है ये रिलीज होता है, ये एस्केप होता है। Nitric oxide destroys ozone, nitric oxide क्या करता है, OZONE को डिस्ट्रॉय करता है। अगर आपने एसिड रेन सुना होगा, मैंने बोला था, मैं, मैंने नहीं पढ़ा है लेकिन पढ़ना है, एसिड रेन में बोला sulphur dioxide and nitrogen dioxide responsible होता है एसिड रेन के लिए। इसी तरीके से नाइट्रोजन, नाइट्रिक ऑक्साइड जो होता है ये OZONE को डिस्ट्रॉय करता है, याद रखना। जैसे मैंने क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का बोला था, क्लोरीन डिस्ट्रॉय करता है, one chlorine molecule destroy thousand molecules of chlorofluoro, sorry, कोई इसका OZONE के। एग्जैक्टली वैसे ही नाइट्रस ऑक्साइड जो होता है ये भी OZONE को ही डिस्ट्रॉय करता है, याद रखना नाइट्रस ऑक्साइड भी इंपॉर्टेंट है। बाकी कौन कौन से सब्सटेंस हैं, bromine containing compounds called as halons and H B S, that is hydro bromo fluoro fluorocarbons, hydro bromo fluorocarbons. देखो H B F, hydro bromo fluorocarbons, ये भी रेस्पॉन्सिबल है, ब्रोमीन भी रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ब्रोमीन कंटेनिंग कंपाउंड्स, ब्रोमीन होता है उसमें कुछ कंपाउंड्स है, ठीक है। Bromine compounds for example halogen, इसमें ब्रोमीन देखने को मिल रहा है, ठीक है। H B F C hydro bromo chlorofluorocarbons, ये भी रेस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, OZONE DEPLETION के लिए। Each bromine atom destroys hundred, destroys hundred times of more ozone molecule than present in the chlorine. हर एक ईच एक ब्रोमीन मॉलिक्यूल एटम जो होता है ये डिस्ट्रॉय करता है, हंड्रेड टाइम्स इसकी डिस्ट्रक्शन है as compare to chlorine molecule से, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड पार्टिकल्स भी जो होता है ये रेस्पॉन्सिबल होते हैं OZONE DEPLETION के लिए, सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद role of polar stratospheric clouds in ozone depletion, ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है आजकल का टॉपिक जो पूछा जाता है, यूपीएससी में हो, केएस में हो, ASSISTANT REGISTRAR में हो, जहाँ से भी है, लेकिन पूछा जाता है पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स के बारे में, यही हमें जानना है। टाइप्स ऑफ स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स कौन कौन से आपको बोलना है। न्यूक्लियस क्लाउड्स होते हैं हमारे पास, याद रखना न्यूक्लियस क्लाउड्स का दूसरा नाम होता है मदर ऑफ पर्ल क्लाउड्स भी बोला जाता है, ठीक है, बस इतना आपको याद रखना इसके लिए, क्यों बोला जाता है जानने की जरूरत नहीं है। सेकंड टाइप जो होता है क्लाउड्स का उसको बोलते हैं nitric acid instead of pure water, ठीक है। Second type of clouds contain nitric acid, जो दूसरा टाइप ऑफ क्लाउड है उसमें नाइट्रिक एसिड होता है ना कि प्योर वाटर होता है। थर्ड टाइप ऑफ क्लाउड्स है सम केमिकल कंपोजिशन नेक्रोस क्लाउड्स, ठीक है। ये क्या होते हैं, ये तीन टाइप्स ऑफ क्लाउड्स मैंने आपको बोला है, याद रखना है तो रखो, याद रखना नहीं है तो कोई भी जरूरत नहीं, बस इतना इतना याद रखो, पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। कुछ एक्स्ट्रा है जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट, वो याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर why is the ozone depletion predominant in at Antarctica, Antarctica region में ही क्यों OZONE लेयर DEPLETION देखने को मिल रहा है? मैंने बोला था ना 1985 में सबसे पहली बार देखा गया OZONE DEPLETION अंटार्कटिका में। क्वेश्चन है फिर सब, सर अंटार्कटिका में ही क्यों ये प्रीडोमिनेंट है, ये किसी और जगह क्यों नहीं है? अब देखो क्यों नहीं है। The Antarctica stratosphere is much colder, जो अंटार्कटिका में जो स्ट्रेटोस्फीयर है ना, जैसे ये आप देख सकते हो, ये मैंने कल भी बताया था, ये ट्रोपोस्फीयर, ये ट्रोपोस्फीयर है, ये पोलर रीजन है और ये क्या होता है, इक्वेटर होता है। तो पोलर रीजन जनरली हम अंटार्कटिका की बात करेंगे तो वहाँ पर जो होता है, वहाँ पर क्योंकि अंटार्कटिका अगर आप देखोगे पूरा ग्लोब देखो, अंटार्कटिका यहाँ पर है ना, तो ये पोलर रीजन का ये आसपास है। तो आप बोलोगे सर ये जो है ये मच कोल्डर होता है, कौन सा, जो अंटार्कटिका रीजन जो होता है ये कोल्डर रहता है। अब उससे क्या होगा, the lower temperature enables the formation of polar stratospheric clouds PCS below 20 kilometers. इस किसकी वजह से, इस लो टेम्परेचर की वजह से, पोल्स पे लो टेम्परेचर का होना, उसकी वजह से कुछ क्लाउड्स जनरेट होते हैं जिनको बोलते हैं हम उस कोल्डनेस की वजह से, आपको बोलना है पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स। ये यहाँ पर मैंने अंटार्कटिका बनाया, इस अंटार्कटिका के आसपास क्या होता है, पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड जनरेट होते हैं। क्वेश्चन है किसकी वजह से, आपको बोलना है लो टेम्परेचर की वजह से। अब ये पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स कहाँ पर होते हैं, ये 20 किलोमीटर से नीचे नीचे होता है। सपोज अगर ये पूरा, सपोज अगर ये अर्थ है, ये यहाँ पर पूरा 100 किलोमीटर है, लेकिन पहले 20 किलोमीटर्स में क्या देखने को मिला, पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स, ये पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स देखने को मिला, लेकिन पोलर रीजन में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये कैसे बनता है आपको बोलना है ये because of the low temperature की वजह से, ठीक है, इसलिए वहां पर ये देखने को मिल रहा है। लेकिन नेक्स्ट जो है Arctic ozone depletion, Arctic region में भी OZONE, मैंने बोला था ना आप, अगर आपको पता होगा ये एंटार्क्टिक रीजन होता है, ये आर्कटिक रीजन होता है। एक होता है नॉर्थ पोल साइड जो आर्कटिक होता है और दूसरा होता है <coughs> साउथ पोल साइड जो एंटार्क्टिक होता है। आप समझो यहाँ पर <coughs> main cause ozone depleting chemicals, Arctic region में जो OZONE, देखो एंटार्क्टिक रीजन में मैंने आपको बताया मेन रीजन क्या है एंटार्क्टिक रीजन में OZONE DEPLETION का, आपको बोलना है सर वहां पर क्या होते हैं, OZONE DEPLETE, सॉरी क्या बोलते हैं उसको, पोलर स्ट्रेटोस्फीयर क्लाउड जो होते हैं वहाँ पर इसलिए होता है। लेकिन आर्टिक रीजन में बताओ फिर क्यों OZONE DEPLETION है? आपको बोलना है सर मेन का जो है आर्टिक रीजन में OZONE DEPLETION का केमिकल्स की वजह से, ठीक है, OZONE डिप्लीटिंग केमिकल्स होते हैं जो कि OZONE को डिप्लीट करते हैं। Increasing cold temperature in Arctic stratosphere which encourage the formation of, और आर्टिक रीजन में भी क्या होता है, कोल्ड टेम्परेचर होता है, उस कोल्ड टेम्परेचर की वजह से क्या होता है, ठीक है, पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स का जनरेशन होता है, फॉर्मेशन होती है। एक सेकंड, हाँ, उसके बाद जो है <clears throat> नेक्स्ट चलेंगे हम environmental effects of OZONE DEPLETION। OZONE DEPLETION की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं ये सबको पता है, क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं, ठीक है। अल्ट्रावायलेट बीटा रेडिएशन याद रखना है, ultraviolet beta radiation has profound effect on human health, animals, plants, micro organisms and on the quality of air. जो इस अल्ट्रावायलेट बीटा रेडिएशन, क्योंकि जब OZONE DEPLETION हो जाएगा तो उससे क्या हो जाएगा, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन रिलीज हो जाएगा। अल्ट्रा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन कहाँ पर आएँगे, अर्थ पे आ जाएँगे, एटमॉस्फेयर में पहुँच जाएगा, मतलब ट्रोपोस्फेयर में आ जाएगा। अभी तो स्ट्रेटोस्फेयर में तो है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, वहाँ तक तो आ जाते हैं, लेकिन वहाँ पर OZONE उसको क्या करता है, ट्रैप कर लेता है। लेकिन जब OZONE DEPLETION है तो ये कहाँ पर आ जाएगा, आपको बोलना है ये स्ट्रेटोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर में आ जाएगा। फिर ट्रोपोस्फेयर में क्या होता है, ह्यूमन्स है, हम रहते हैं, एनिमल्स रहते हैं, प्लांट्स रहते हैं, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, और एयर की क्वालिटी देखने को मिले, ये सारा कुछ डैमेज होता है, यही इसमें लिखा हुआ है। उसके बाद देखेंगे सबसे पहला effect human and animal health पे। फॉर एग्जांपल आई डिजीज होती है, स्किन कैंसर होता है, इन्फेक्शियस डिजीज होती है, ठीक है, डैमेज टू कॉर्निया, ठीक है, कॉर्निया और आई लेंस में डैमेज होता है, मतलब आंखें अंधी हो जाती है, आप ये बोल सकते हो, आई लाइट चली जाती है। Development of non melanin skin cancer हो जाता है, मेलेनिन के फॉर्मेशन नहीं होते जिसकी वजह से स्किन कैंसर आप बोल सकते हो, फिर उसकी वजह से होता है। Effect of terrestrial plants, plants के ऊपर क्या इफेक्ट रहता है, आपको बोलना है सर प्लांट्स के ऊपर क्या होता है, ठीक है। इफेक्ट साइकोलॉजिकली, ठीक है, psychological and development process of plants, ठीक है। <clears throat> उसके बाद इम्पैक्ट बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी पे इम्पैक्ट पड़ता है, ये आपको मेंस में लिख सकते हो आप, यहाँ कहीं पर अगर आपको क्वेश्चन पूछेगा what are the important impacts of OZONE layer DEPLETION, आपको लिखना है, आप, आपको स्टेटमेंट देगा, आपको टिक करना है, option A, option B, option C. Biodiversity पे इसके इंपैक्ट पड़ता है चेंज इन प्लांट, प्लांट्स में चेंज होता है, प्लांट के फॉर्म ही चेंज होते हैं, या तो वो शॉर्ट रहेगा या तो वो जल जाएगा, कुछ भी हो सकता है, लेकिन प्लांट्स में भी डैमेज हो जाता है। उसके बाद effect on air quality, air quality पे इफेक्ट पड़ता है, जो एयर हम यूज़ करते हैं पीने के लिए, जो एटमॉस्फेयर में, उसकी क्वालिटी पे इफेक्ट पड़ता है। Higher photo dissociation rate of key trace gases, जो गैसेस एटमॉस्फेयर में होता है या एयर में होता है वो डेसोसिएट हो जाते हैं, वो ब्रेक डाउन होता है इनका, उन उनको, उन गैसेस को जो कि फोटो डेसोसिएशन होता है इनको। Increase production of particle such as clouds, particles का प्रोडक्शन होता है, सपोज क्लाउड्स की बात करें, ठीक है, क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियर की डेसोसिएशन होती है। Effect on material, for example synthetic polymers, इस पे इफेक्ट पड़ता है। नेचुरली ऑकरिंग बायोपॉलीमर्स, इस पे भी इफेक्ट पड़ता है। Accelerate the photo, photo gradation rates of materials, ठीक है।
यहाँ तक मैंने आपको बताया किस किस चीज़ पे इंपैक्ट करता है। आपको पता है प्लांट्स पे भी इंपैक्ट करता है, ह्यूमंस पे भी इंपैक्ट करता है, एनिमल्स पे भी इंपैक्ट करता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे भी इंपैक्ट करता है, एयर को भी इंपैक्ट करता है। ऐसे क्वेश्चन एसएसबी में पूछा जाता है कि OZONE LAYER DEPLETION के इंपैक्ट क्या क्या हैं, किस किस चीज़ को इंपैक्ट। आपको बोलना है ऑल ऑफ द अबव को टिक करना है आपको, ठीक है। उसके बाद how OZONE is measured, OZONE को मेजर कैसे करते हो आप? ये OZONE है ना, OZONE LAYER है, OZONE को मेजर कैसे करते हैं? याद रखना है इसका एक यूनिट है जिसको बोलते हैं Dobson unit, Dobson unit, Dobson spectrophotometer, याद रखना डॉब्सन यूनिट इसका होता है जिसको मेजर करते हैं। फिल्टर ओजोनोमीटर, ठीक है, कॉल्ड एज एम, ठीक है, इसको याद रखो, बस डॉब्सन यूनिट ही याद रखो, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद ठीक है, यहाँ तक जो हुआ है ये मैंने कंप्लीट किया है। कल जो है ये आपका OZONE जो है यहाँ पर हमने कंप्लीट किया है। कल जो हम देखेंगे, कल हम पढ़ेंगे ग्लोबल वार्मिंग हम पढ़ेंगे और उसी के साथ ग्रीन हाउस इफेक्ट पढ़ेंगे, अच्छे तरीके से समझेंगे और ग्रीन हाउस का रोल क्या है सही ढंग से समझेंगे। ये आपको समझ आया होगा OZONE DEPLETION एंटार्क्टिक रीजन में भी है, याद रखना आर्कटिक रीजन में भी है, और ये भी याद रखना है कौन कौन सा सोर्स होता है। नाइट्रोजन भी सोर्स होता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स भी होता है और पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स होते हैं। कौन सा यूनिट होता है जिसका मेजर करता है, आपको बना डॉब्सन यूनिट होता है। ये की इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां पर आपको इस यहाँ से क्वेश्चंस मिलेंगे। Thank you so much for watching me.